हाई, माइने में नीरज, वेलकम बैक तो मा यूटूब चैनल, आज हम लोग प्रॉप्स के बारे में समझने वाले हैं और देखने वाले हैं कि रियक्ट में प्रॉप्स कैसे यूज करते हैं, इन रियक्ट, प्रॉप्स is a short for properties and it refers to the mechanism for passing data from a parent component to its child component. तो हम लोग पहले समझेंगे कि parent component क्या होता है, child component क्या होता है और data को कैसे पास करते हैं, यह इस हाउप्स वर्किन रियक्ट, parent component, the parent component defines the child component as a specific the props that it want to pass down, child component, the child component receives the props and use them to render its output, immutable data, props are immutable meaning that they cannot be modified by the child component and parent to child pass होता है, props, ठीक है, चलिए project को open करते हैं और practical करके देखते हैं कि यह props होता क्या है और इसका use कैसे करते हैं, basically variables कह सकते हैं कि जब एक component से दूसरे component में data transfer करना होता है, तो हम लोग props का use करते हैं, आप .NET से आ रहे हैं तो आप session use करते थे, query string use करते थे, तो इस तरीके से यहाँ पे props होता है, project को open करते हैं, open with code कर लेते हैं और app.js में आते हैं सबसे पहले, ठीक है, index.js, ठीक है, यहाँ पे अभी इसको हटा देते हैं, सब कुछ clear कर देते हैं थोड़ा सा, यह app.js है हमारा, ठीक है, app.js में हमने यह सारी यहाँ print कर आई हुई है, ठीक है, अभी इसको हटा देते हैं, हमको जरूरत नहीं है, मान लेजिए कि हमको यहाँ से index.js हमारा parent है, क्योंकि यह app हम लोग यहाँ यूज कर रहे हैं, कहां से इस app.js से app function हम लेके आएं index.js पर यहाँ पर यूज करने हैं, तो parent हमारा index.js है और child हमारा app.js है, app.js में हमान के चलिए कि यहाँ पर कुछ लिखे हुए है, hello this is neeraj, और जब इसको run करते हैं, टर्मिनल में जाएंगे, इसको npm start करेंगे, तो ऐसे यह hello this is neeraj लिखके आएगा, लेकिन आप चाते हैं कि यह जो नाम हमने यहाँ hard-coded किया है, यहाँ से न ले, यहाँ से जो भेज़ें वो ले तो इसको हम लोग props से handle कर सकते हैं, जैसे कि हम क्या करेंगे, यहाँ लिखेंगे, नेम इक्वल टू, मैं यहाँ कर दूँगा, नीरज, कुमार, तिवारी, ठीक है, और यहाँ पे, एजे, प्रॉप्स मैं इसे receive कर लूँगा, तरह मिट्र का नाम जो होगा props होगा, ठीक है, और यहाँ पे जो नाम मैंसे दे रहा हूँ, यहाँ पे मैं props. देखें, नीरज, कुमार, तिवारी, हमने क्या किया, यहाँ नेम अज परामेटर हमने बेजा, और यहाँ पे हमने props परामेटर लिया, और यहाँ पे props.name किया, यहाँ पे दिखना चाहिए, लेकिन दिखना ही राया, तो यहाँ पे हमारा जो है, एक टेस्ट वरियेबल का र जरुवत नहीं है, इसको हटा देते हैं, ठीक है, वार्निंग खतम हो गया, तो यह props.name आ गया, अगर इसी तरीके से आप यहाँ पे इसको change करिए, आप चाहते हैं कि first name यह रहेगा, और इसी तरीके से एक props आप बनाना चाहते हैं, last name, यहाँ पे आप देना चाहते हैं, वा first name और एक और दे दिजिए, यहाँ, last name, और यह compile हो जाएगा, इसको जो आप देखेंगे, तो इस तरीके से आएगा, तो props हम क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पे, यह मेरा parent component हो गया, यह मेरा, यहाँ देख देते हैं, ऊपर, parent component हो गया, और यह app.js है मेरा child component हो गया, तो parent to child जब data transfer करना होता है, तो हम लोग कुछ नहीं करना होता है, अपना एक unique variable बनाना होता है, ठीक है, और इस function में, props है, परामेटर लेना होता है, और इस props dot करेंगे, तो आपका यह value वहाँ पे available हो जाती है, एक तरीका यह है, अब आप कहोगे, कि, यहाँ पर string नहीं भीजना, मेरे पस कोई variable है, और उस variable को भीजना है, तो मैं ऐसे कर दूँ, मान लीजिए, कि मैंने बनाए, पॉंस्ट नेम इक्वल टू, यह नीरज मैंने यहाँ लिख दिया, ठीक है, और इसको ऐसे कर देता है, एफ नेम कर देता है, एफ और नेम कर देता है, आप कह रहे हो, कि आपके पास एक और variable है, इसी तरीके से, एल नेम का, राइट, और यह है, तीवारी, थोड़ा सा, अभी देखो, सेम चीज यहाँ आ रहा है, इस ब्राउजर पे, कैप्स कैप्स आ रहा है, तो मैंने थोड़ा सा इसको ऐसे कर देता हूँ, नीरज, पुमार, इसको स्मॉल में कर देता हूँ, पता चले कुछ चेंज हो रहा है, ठीक है, तो आप कैसे बेजोगे, तो उसकी लिए सिंपल सा करना है, कि यह स्ट्रिंग यहां से हटाना है, इसको करली ब्रेसिस के अंदर लेना है, यहां पे एफ नेम करना है, इसको करली ब्रेसिस के अंदर लेना है, और यहां पे क्या करना है, एल नेम करना है, और प्रोजेक्ट को जो आपर र और उसके बाद अगर आपको होगे कि जेशन डेटा अगर आपको पास करना है तो उसका भी तरीका है जेशन डेटा भी हम लोग पास कर सकते हैं मैं आपको दिखाता हूं जेशन डेटा का मतलब मान लीजे कि आपको क्या करना है जेशन डेटा में अगर आते हैं इसको हम कर द कर देते हैं आपका नीरज और इसमें यह मेरा हो गया फॉस्ट नेम नीरज और इसमें एक और भीजना है हम को लास्ट नेम इसको हम कर देते हैं तिवारी ठीक है थोड़ा सा मेनिंग्फूल कर देते हैं ठीक है और अभी इसको हटा देते हैं ठीक है यह बनाते हैं तो हम लोग कोलन का यूज़ गर थे हैं आब यह sniff हम को भीजाना है कैसे भीजेंगेगे यहाँ पी परामीटर हम नेम ले लेते हैं और इसमें हम क्या कर देते हैं यह ने थे ठीक है तो हमने इक औभ बना दिया देट करिया जो भी आपजोट और शॉट कर दिया और यह कर दिया इसes करने का क्या तरीका है यहां पे props.name करेंगे हम एंदेन हम करेंगे variable का नाम क्या है first name इसी तरीके से हम करेंगे यहां पे last name इसको save करेंगे compile successfully हो जाएगा यहां run करेंगे तो यह निरति वारी इसमें अगर आप मान लो कि आपको चाहिए कि एक parameter और भीजना है आपको एक parameter और भीजना है तो आप यहां पे कटी ले सकते हैं और इसको आप ऐसे यूज कर सकते हैं यहां पे age ऐसे यूज कर सकते हैं आपको दिखा देता हूँ 30 तो simple है कि props क्या होता है कोई भी information अगर parent component से child component में हम लोग को पास करने की जरूरत है वहां पे हम लोग props का यूज करते हैं सीधा सीधा parent to child यहां पे props आता है और यहां पे क्या करते हैं हम लोग हम लोग एजे props भेज सकते हैं, उतको receive कर सकते हैं, भेजने का क्या तरीका होता है, भेजने के लिए के example है कि हमने यहाँ एक variable लिया, इस तरीके से यहाँ भेजा और इसको props parameter से read करके यहाँ हमने दिखा दिया, तो simple अगर आपको कोई भी information, parent to child transfer करना है, वहाँ props का यूज कर होते हैं, parent to child होते हैं, और जो है किसी भी तरीके का data, आप string भेज सकते हैं, variable भेज सकते हैं, object भेज सकते हैं, जिस तरीके से जिस form में आप भेजेंगे, उसी form में आपको read करना होता है, तो हम उमीद करते हैं कि आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा, आज के वीडियो